अवेरिक गूड आफ्टरनून क्या हाल चाल मेरे सभी बच्चों का सबसे पहले मैं सभी बच्चों का धन्यवाद देना चाहता हूं कि निश्चित तौर पर योगता जैसे बच्चे अपनी भूग से लड़ाई लड़कर अभी तक वेट कर रहे हैं लेकिन मेरी कोई गलती न तो शुवन द्रुवेधि काड़के भारत वंशी धरमवेड सिंग चोहान योगता भारत वंशी आत्मा प्रकाश भारत वंशी यानि की मैं रिंकु सिंग राश्ट्री और मेरे सभी बच्चे लाइग रॉनेत शालू अर्पना जा धरमवेड सिंग चोहान अशोः आप सभ अपिका बारम बार धन्यवाद वफिंग भी आए थीक है मेरी आवाज आरी सभी को सभी मुझे कमेंट सेक्षिन में बताएं is everything clear मैं आगे बढ़ता हूँ ठीक है मेरी आवाज आरी सभी को चलिए चलिए ठेंक यू सो मज साथ आज थोड़ी ये दिक्कत हुई पल्लवी दिर्वेदी अरुनकुमान रेश्मा भारत वंसी रौनेत कॉनाल आज ये दिक्कत हुई कि मेरी और मंजु में की क्लास में थोड़ी प्रॉब्लम थी मेरे लिंक से बच्चे मंजु सर की क्लास में चले जा रहा है थी तो निश्चित तोर पर इस टेक्निकल प्रॉब्लम को दूर होने में पांच से साथ मिनट का समय लगा लेकिन कोई बात नहीं हो जाता है कभी-कभी कोई दिक्कत नहीं है तो हम लोग डिर्ट्ट्ट्ट प्रिंस्पल आफ इस्टेट पॉलिसी की चर्चा कर रहे थी एक्वल पे एक्वल वर्क बड़ा इंपॉर्टन था लिकिन निश्चित रूप से मैंने तुम मैं बताया था कि ये जो एक्वल पे एक्वल वर्क का सिधान था उसको लेकर पार्लियामेंट में क्या डेवलप्मेंट हुआ आज भी तमाम विश्यों पर चर्चा करेंगे लेक सुबह नौ बजे रात को नौ बजे एप्लिकेशन पर दिन में साड़े बारा बजे यूट्यूब पर इस वन आफ दी मोस्ट इंपोर्टन नोटिफिकेशन क्योंकि निश्चित तौर पर ये जो साथ मार्च का दिन है दिन के ग्यारा बजे आप भारत के सबसे बड़ी एक साइज में इस देश के हज़ारो हज़ार बच्चे पार्टिसिपेट करते हैं तो एक एक सी एकसर साइज जो बिलकुल फ्री आफ कॉस्ट है और जो निश्चित तौर पर हज़ारो हज़ार बच्चों के बीच आपको ये संदेश देगी आप कहां खड़े हो क्या कमी है क्य ताकत है तो सभी याद कर लें साथ मार्च आज हो गई चार मार्च ठीक आज से तीन दिनों के बाद लगबक सतर घंटे बचे हैं जिसको जितना पढ़ना है पढ़ लो और जो पिछली बार रैंक आई थी उस रैंक से अच्छी रैंक लाने के लिए आगे बढ़ो ठेक और जो बिटर टॉपर्स होंगे उनको बहुत अच्छी अच्छी नाम मिलेंगे कल यानी तीन मार्च से तमाम नए बैचे शुरू हो चुके हैं मिसने सी यूपी एससी के लिए एक साल दो साल एंसी आर्टी भारत के जितने बड़े अजूकेटर्स हैं ये लाइव अपने प्लान बनाया है उनके लिए तीन मार्च के ती थी बड़े इंपोर्टेंट है और ये कॉम्बो आफर खुशी की बात ये है कि इस तिल कंटीनूइंग अभी भी चल रहा है बहुत बहुत बढ़ी रात की खबर है उन बच्चों के लिए जो निश्चित तोर पर अभी तक पुहा पोह में थे क्योंकि बेटा केवाल इस कॉम्बो आफर में आपका 29%, 42%, 26%, 37% ये जो फीस इस्ट्रक्चर है आप देख रहे हैं दायन तरह निश्चित तोर पर पर इतनी बचत है मेरा रेफेलर कोर्ड याद रखें अगर मेरी टीम के साथ पढ़ना है तो ठीक है अग UPSC 2021 के प्रेलिम्स के पहले जुड़े हो चलिए अब मैं आगे बढ़ता हूँ अपने टॉपिक पे मैं सबसे पहले उस स्लाइड पर आता हूँ जिसे मैंने कल खत्म किया था एक्वल पे एक्वल वर्क के रूप में येस, here is the exact slide एक्वल पे इक्वल वर्क important इसलिए है समझना क्योंकि मैंने कल आपसे कहा कि डारेक्टिव प्रिंस्पल आफ इस्टेट पॉलिसी के रूप में हम यह जानते हैं कि ये डारेक्टिव प्रिंस्पल आफ इस्टेट पॉलिसी नियायले के द्वारा प्रवर्तित नहीं हो सकते हैं लेकिन कल मैंने आपको केवल एक इक्वल दिया था equal पे equal वर्क का और उस इक्वल के रूप में मैंने आपको बताया था कि निश्चित तोर पर जब मैं अगर्टिय प्रिन्स्पल ओफिश्टेट पॉलसी की बात करूंगा तो यह कहना सही है that they are not enforceable ठीक है बहुत अच्छी बात है यह सभी को पता होनी चाहिए लेकिन मैं कहता हो जितना आपको यह पता होना चाहिए कि डार्टियू प्रिंस्पल ओफिश्टेट पॉलसी have been made fundamental in the governance of this country आप ये याद रखो साब enforceable नहीं है लेकिन आपको Article 37 भी याद रखना है कि Article 37 के अनुसार इस देश की जो सरकारे हैं उनकी ये जिम्मेदारी है कि निश्चित रूप से Directive Principles of State Policy में जिन principles की हम बात करते हैं उन principles को लेकर आगे बढ़ें कानून बनाएं और कल मैंने example के तौर पर आपको समझाने की कोशिश की थी कि Equal Pay, Equal Work जो Article 39 D में है उससे प्रिर्णा प्रात करके उस जिम्मेदारी के निर्वहन के रूप में पार्लियमेड ने बिटा एक बड़ा एहम act पास किया Equal Remuneration Act 1976 निश्चित रूप से जब Labour Law के तमाम laws मैं आपको पढ़ाऊंगा प्रेंबल के लिए क्योंकि you never know ये Labour Laws के जो कानून है आपसे examination में कपूछ लिए जाया मैंने आपको बताया हमारे देश में जितने डेली वेजेस के बरकर है उन सभी को इसने कवर कर लिया अब बड़ा अच्छा कानून सामाजी नया सोचल जेस्टिस को सच करने वाला कानून सहाब ये तो किवर पहला एक्जाम्पल था ऐसे तमाम द्रिश्टांत हमारे सामने हो सकते हैं निश्चित रूप से अगर हम बिटाई से बहुत गहराई में पढ़ते हैं जहां डिरेक्ट्व प्रिंस्पल आफ इस्टेट पॉलसी को लेकर इस देश की संसद ने बड़े एहम कानून बनाए और इस्टे रूप से वही जानकारी डिरेक्ट्व प्रिंस्पल आफ इस्टेट पॉलसी के लिए महत्पॉर्ण है और हमारे एक्जामनेशन के लिए महत्पॉर्ण है तो कर जिस चर्चा को मैंने शुरू किया था कि हमने आर्टिकल 39D को कानून की संग्या दे दी ऐसे तमाम विश्यों को पढ़ने की कोशिश करते हैं कि कब-कब क्या development हुआ डिरेक्ट्व प्रिंस्पल आफ इस्टेट पॉलिसी को लेकर तो क्या आप मेरे साथ तैयार है डिरेक्ट्व प्रिंस्पल आफ इस्टेट पॉलिसी को इस रूप में पढ़ने के लिए अगर तैयार है तो मुझे comment section में बताएं मैं आगे बढ़ता हूँ इस शर्थ के साथ आप notes बनाते रहेंगे ठीक है ओ थैंक यू सो मच रेश्मा कुमारी आज किसका जनम दिन है आज किसका जनम दिन है आज रेश्मा भारत वंसी का जनम दिन है अरपना का जनम दिन है वाह अगर मैं सही हूँ तो आज मेरी प्यारी बहन अरपना का जनम दिन है निश्चित रूप से अरपना is one of the most darest student of mine और यदि अरपना का जनम दिन है मैं application पर पता कर लूँगा हम लोग application पर जनम दिन जिस रूप में मनाते हैं मनाएंगे लेकिन मैं YouTube के माध्यम से भी इस channel के माध्यम से भी अरपना को धेरो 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 बदाईयां देना चाहता हूँ ठीक है बहुत अच्छे अरपना तुम बहुत अच्छी हो पढ़ने में आगे बढ़ो बिटा हम सभी तुमारे साथ हैं तुम सफल होगी और यही प्राथना है तुमारे जनम दिन के लिए यही सबसे पहुत्र प्राथना हो सकती है कि तुम सफल हो चले सहाब आगे बढ़ते हैं मैं आपको बताना चाहता हूँ सबसे पहले कल हमने आर्टिकल 39A की चर्चा की फिर उसके बाद हम लोगों ने आर्टिकल 39D की चर्चा की फिर तत्पस्चात हमने आर्टिकल 44 की चर्चा की अनुछे 44 के बाद मैं आपका ध्यान बिटा एक बड़े महत्पून आर्टिकल आर्टिकल 48 पर लेकर जाना चाहता हूं फिर हम लोग आर्टिकल 48 A भी पड़ेगे आर्टिकल 48 DPSP का बड़ा important part है निश्चेत तौर पर हम सभी को पता है DPSP में आर्टिकल 48 में क्या दिया गया है इस देश की सरकारों को कहा जाता है जो हमारी क्रिशी विवस्ता है जो हमारी animal husbandry है उससे आप organize करें उससे आप protect करें और इस रूप में आर्टिकल 48 बड़ा important है पहले मैं पढ़ देता हूं निश्चेत रूप से उसके बाद कुछ special points आपको बताऊंगा आपके notes के लिए आर्टिकल 48 डाटिकल 48 डाटिक्स अगर अनुचेत 48 का अध्यान करोगे तो तुम पाओगे कि इस देश के सरकारों से यह आशा की गई है क्योंकि तो भारा सुरू से कृशी प्रधान देश रहा है भारा सुरू से जानवरों के प्रती प्रियम रखने वाला जानवरों के साथ आगे बढ़ने वाला जितने भी हमारे दूद देने वाले पशू हैं जितने भी हमारे खेती में सहायक पशू हैं निश्चित तोर पर आदी अनादी काल से वो हमारे देश के हमारे देश के विक इसको एड्रेस किया और उन्होंने कहा कि साफ सबसे पहले आप से हम यह आशा करते हैं आप agriculture को लेकर आगे बढ़ेंगे उसे प्रोटेक्ट करेंगे प्रोमोट करेंगे अनिमल हजबेंटरी को प्रोटेक्ट करेंगे लेकिन उन्होंने कहा that should be done on the modern and scientific line. आप खेती को लेकर सरकार की जिम्मिदारी है कि इस देश के लोगों को तयार करें कि वो नए innovative techniques को अपनाए, technology को अपनाए, नए developments को आत्म साथ करें. ज़रूरी नहीं है जो खेती उन्निस सो पचासाथ सत्तर अस्ति नब्बे दो हजार तक होती चली आती थी वही खेती आज हो. यदि आज तुम अपने गाउं अगरा से जुड़े होगे तो निश्चित तोर पर तुम देखते होगे कि सरकारें किसानों को बहुत प्रोश सह करती हैं. यह जो सेमिनार्स होते हैं, डायलोग सेशन होते हैं, आप लोग एक डेवलोप्मेंट देखते होगे गाउं में कम्यूनिटी रेडियो स्टेशन, कम्यूनिटी रेडियो यह किसलिए है? यह किसानों को जागरूप करने के लिए. उसके बाद तमान टेकनलोजी है चाहे वो मचली का वयापार हो, चाहे दूसरे वयापार हो, चाहे मश्रूम का हो, चाहे लावेरा की खेती हो, इन सब पर सरकार सबसेड़ी देती है. क्यों देती है? आप बताइए क्या जुरूरत है सरकार को सबसेड़ी देने के साब? आपका काम है, आपका धंदा है, भूम आईए चाहे वो गौव बिटा यहां का हो चाहे उडिसा का हर जगे हो आप एक चीज कॉमन देखेंगे कि आज के समय में मचली पालन को लेकर लोगों में बड़ी उत्सुपता है लोग बिलकुल motivated रूप में बिटा मचली पालन को लेकर आगे बढ़ रहे हैं और सरकार और सरकार उनकी मदद कर रही है उन्हें सबसीडी दे रही है तो हमेशा याद रखना है यह सबसीडी क्यों available है यह सबसीडी article 48 की वज़े से applicable है उसके बाद article 48 क्या कहता है कल को यदी बिटा सरकार इस तरह की guideline बनाती है इस तरह का कारून बनाती है जहाँ पर सरकार यह कहती है लोगों का ध्यान रखते हुए लोगों की धानमिक भावनाओं का ध्यान रखते हुए कि हम गायों को नहीं कटने देंगे आपको पता है दुनिया बर की state है जब BJP की government आई तो दुनिया बर की states हो सकते हैं चाहे वो MP हो चाहे UP हो चाहे महराश्टरा हो यहाँ पर बीटा बीफ का जो slaughter है उसे बंद कर दिया गया ठीक है न कानून बना सकती है सरकार अब अगर सरकार ने इस तरह के कानून बनाया कि निश्चित तौरबर बिटा आप beef eating नहीं करेंगे beef selling नहीं करेंगे beef slaughtering नहीं करेंगे what does it mean आप कल को जाके साब यह नहीं कहने लगेंगे फेस्बुक पर करेंगे अगर कोई एक ऐसा पशू है जिसके लिए निश्चे तौरब से इस देश के करोड़ों करोड़ों लोगों का धार्मिक सेंटिमेंट जुड़ा है जो उन्हें माता कहके पुकरती है जो उनकी कानून बना दी तो मैं कहना चाहता हूं कि याद रखना यह सरकार को दोश मत देना बिटा यह आठकिल 48 में दिया गया है and prohibiting the slaughter of the cows what does it mean सम्मिधानिक निर्माताओं ने इस देश के सरकारों से अपेच्छा की है और इस देश के सरकारों के ओपर यह सम्मिधानिक मानेता है बात हिता है कि वह आने वाले समय में cows के slaughter को बंद करेंगी बच्छोनों के slaughter को बंद करेंगी जितने भी drought cattle है उनके slaughter को बंद करेंगी तो दिन्या भर के जो laws हैं अगर आप कहेंगे अगर मार्गंडे कार्जू साहब हमारे justice हैं बड़े renowned justice ने पढ़े लिखे justice ने उनके तम करना है इन विशियों को सरकार के पास ताकत है सरकार के पास चमता है और सरकार ने ऐसे तमाम आउसरों पर खुद को साबित किया है जहां directive principle of state policy के किसी विशय को उठा कर उसने law बना दिया अभी कुछ दिनों पहले मैंने तुम्हें state of Bombay का case law पढ़ाया था जहां 2016 के कानू को चुनौती दी गई थी मेरे कहने का मतलब है आपका fundamental right एक तरफ सरकार की बाधिता एक तरफ अगर सरकार DPSP को लेकर बिटा आगे बढ़ती है कानून बनाती है तो you cannot do anything आप यह नहीं कह सकते हैं रहे कैसे कर दी आपने DPSP का कानून कैसे बना दिया DPSP तो non-justiceable है है ले मैं आपको example देना चाहता हूँ लिखना चाहोगे तुम लोग चलो copy उठाओ notes उठाओ मेरे साथ लिखो सबसे पहले मैं तुम्हारा ध्यान आकर्शित करना चाहता हूँ क्योंकि law का professor हूँ wildlife protection act 1972 environmental law का बड़ा important विशे है निश्चित रूप से बिटा यह wildlife को protect करता है यह flora क प्रोटेक्ट करता है यह fauna को protect करता है यह जितने endangered species हैं उन्हें protect करता है आप कहेंगे साथ wildlife protection act और article 48 का क्या संब्द है मैं कहूंगा भईया कैसी बात करते हूँ article 48 से directly जुड़ा है wildlife protection act और जब आप बेटा wildlife protection act की बात करते हैं तो आपको नहीं लगता है कहीं न कहीं सरकार ने भी यह सोचा होगा हमारे ओपर समयधान ने यह जिम्मेदारी दी है अनुछे 42 के मात्यम से अनुछे 37 के मात्यम से कि बेटा हम इन wildlife को लेकर endangered species को लेकर कानू सरकार ने कानून बनाया आप देखो wildlife protection act पहला बहतरीन example हो सकता है उसके बाद एक और बिटा लगबग मुझे लगता है इससे 12 साल पहले एक कानून आया था उस कानून को कहते हैं हम लोग prevention of cruelty to animal act 1960 ठीक है आप पढ़ने साब एक बार 1960 के कानून को जब आप prevention of cruelty to animal act पढ़ेंगी जब आप facebook वगरा पर देखते होंगे कि बहुत सारे लोग छोटे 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 डॉक्स के बच्चों को छट से फेक देते हैं उन्हें जला देते हैं बिलियों के साथ अत्याचार करते हैं मैं कहता हूँ अगर पकड़ लिये गए तो निश् काले हिरन के जो उन्होंने शिकार किया ने किया उन्हें डेजन्ट मेटर मैंटर सब जुडाई से मैं क्या बोल सकता हूँ लेकिन उनके ओपर जो आरोप है काले हिरन के सिकार को लेकर आज तक सल्मान खान जैसा बड़ा celebrity मतलब जो ताकत वहरे जिसके पास पैसा है जिसके को जनम दिया 1972 ने मलब 1972 के कानून को जनम किस ने दिया अनुछे 42 ने डिरेक्टिव प्रिस्पल आफ स्टेट पॉलसी ने आज भी सल्मान खान जोदपुर के जायल में जाकर मिटा समय भी उन्होंने कई बार बिताया है जोदपुर की कोर्ट में जाके हर पेश्ची पर इसमें बिटा 2003 का एक अमेंडमेंट हुआ है अगर तुम लोग पढ़ना चाहो तो मैं पढ़ा सकता हूँ एक 2003 का अमेंडमेंट है और उसके बाद समय समय पाद चाहे वो प्रिविंशन ऑफ कुरेल्टी टू डॉट अनिमल का एक रूल है 1965 का एक 1972 का रूल है तमाम ऐसे एक इसमेंपल हो सकते हैं जिनकी मदद से सरकार ने वाइड लाइफ को प्रोटेक करने की पहल की है लेकिन मैं कहना चाहता हूँ बिटा ये सारे लॉट इसलिए संभव हो पाए क्योंकि आर्टिकल 48 हमारे सम्मिधान का हिस्सा है ठेक है चलो चले आगे बढ़ें तयार है मेरे स किसी और टीजर की तलास कर लो तुम लोग ठीक है लेकिन मेरे साथ पढ़ना है तो अनुसाशन के साथ पढ़ना होगा नोट्स बनाने हूँ क्योंकि एपी सर का नोट्स के बिना काम नहीं चलता ठीक है अब दूसरा एक्जामपल क्या हो सकता है आर्टिकल 48-a में बद आर्टिकल 48-a कहता है प्रोटेक्शन एंड इंप्रूव्मेंट ऑफ फॉरेश्ट एंड वाइल लाइफ वाइल लाइफ वाइल लाइफ मेरे कहने के मतलब है बेटा 48 जब बेटा बात करता है उन एनिमल्स की जिनकी जरूरत है एग्रिकल्चर में जो ड्रॉट एनिमल्स है आर्टिकल 48-a उसके एक कदम आगे जाकर कहता है कि जितने भी फॉरेश्ट है जितना भी इन्वारॉमेंट है जितना भी लेक है जितने भी रिवर्स है उन सभी के प्रोटेक्शन को लेकर निश्चित रूप से केंद और रासरकारें कानून बराएंगी पहले मैंने क्या लिखा एक बर मेरे साथ पढ़ लो फिर मैं तुम लोगों को एक्जाम्पल के तौर पर तमाम विश्यों को बताऊंगा ठीक है लिखने को तयार रहना आर्टिकल 48 requires the state to take steps to protect and improve the environment and to safeguard the forest and wildlife in the country ठीक है साथ अनुच्छे दनताली से किस सम्मेदानिक संसुधन से आया मेरे बच्चे बता देंगे मैं नहीं बताने वाला लेकिन मैं कहता हूँ मेरी बात ध्यान से समझिएगा मैं कहता हूँ कि जब अनुच्छे दनतालीस ए ने इस देश के सरकारें को उपर ये जिम्मेदारी तै की कि आप इस देश के फॉरेस्ट वायल लाइफ को लेकर आगे बढ़ेंगे तो वो जिम्मेदारी कि अवल इस देश के सरकारों ने नहीं निभाई भाई सरकारों ने तो निभाया निश्ची तोर पर इसे तमाम कानूनों को मैं तुम्हें गिना सकता हूँ जिसको लेकर सरका आगे बढ़ी लेकिन मैं तुम्हें बताना चाता हूँ कि इस देश के सरवोच और उच्च नियायल ने भी अनुछेट 49 ए का साहरा लिया और अनुछेट 49 ए की साहरता से इस देश की नियायलों ने बड़ा बहतरीन काम किया example के तौर पर मैं तुम्हारे लिए case law लाया हूँ उस case law को पढ़ लो उसके बाद भी तमाम case law बताएंगे अभी कुछ दिनों पहले मैंने तुम्हें M.C. Mehta सहाब का दर्सन कराया M.C. Mehta 2nd versus Union of India इस case में Supreme Court ने क्या कहा इस case में Supreme Court ने कहा The Supreme Court relying on article 48 gave direction to the central and state government and various local bodies that is panchayat municipalities and board under the various statute to take appropriate step for the control of the pollution of water 1988 में M.C. Mehta 2nd year का जो बिटा case law आया निश्चित रोप से उसमें इस देश की सर्वोच नियाले ने इस देश की केंद्र राज-panchayat municipality board board मतलब pollution control board जो होता है center में भी होता है state में भी होता है इन लोगों से कहा कि आर तुमनों क्या कर रहे हो अब समय आ गया है कि इस देश में जो हमारा संसाधान है जल जिसके बिना जीवन संभो नहीं है उसको लेकर आगे बढ़ो कानून बनाओ और इस देश के सरकारों ने बिटा water pollution act जो कानून है अपना water prevention of the control of pollution act और water को लेकर जितने रूल है मुधी जी ने तो अलग मंत्राले बना दिया लेकिन मेरे कहने का आप से क्या मतलब है कि आपको ऐसे तमाम case law को पढ़ना होगा समझना होगा जहाँ पर सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 48A की मदद लिए आप तो साभी एक लाइन में कह देंगे कि आरे आर्टिकल 48A तो DPSP का पार्ट है वो तो enforceable ही नहीं है तो मेरे प्यारे बच्चों सुप्रीम कोर्ट ने मजाग तो नहीं कर दिया सुप्रीम कोर्ट ने कोई गलती तो नहीं कर दि सम्मिधान को समझने में जब भारत के सर्वोच ने आले जिससे बड़ी कोई न्यायले नहीं है कार्टिके भारतवनसी जब भारत के सर्वोच न्यायले ने तमाम आउसरों पर अनुछेद 48A जो की बाद किया गंदगी मत करो अपने जिम्मेदारी का निर्वाहन करो मैं तुमसे बटा MC महता नाम के कुछ केस लॉज सेयर करना चाहता हूँ जिन बच्चों का law background नहीं उन्हें लगता है MC महता का कोई एक केस होगा अरे नहीं मेरे प्यारे बच्चों सैकडो केस law है इसलिए आपको समझना होगा जब भी आप MC महता का केस लिखेंगे उसके आगे एर जरूर लिख दीजे जैसे 1988, 1997, 1990 क्योंकि बटा फिर एक्जामनर को समझ में आ जाएगा कि तुमने मन से पढ़ाई नहीं की है समझ में आ लिए बात मैं आप से कुछ case law शेयर करना चाहता हूँ एक बार मेरे साथ उसको लिखने का प्रयास करो समझने का प्रयास करो जितना मुझे याद है ठीक है एक case law तो मैंने तुम्हें बता दिया 1988 का एक case law बिटा आया था चाहे दूसरी जगा की गंगा हो इसे हम लोग कहते हैं बिटा गंगा basin case ये भी environment को लेकर था बड़ा important case law था इसमें भी सुप्रेम कोर्ट ने आर्टिकल 48A की मदद की उसके बाद बिटा MC महता का एक बड़ा important case law आया 1992 में जिसे हम लोग कहते हैं ये जो गाड़ियों से धुवा निकलता है उसे कैसे हम regulate कर सकते हैं क्या कानून बना सकते हैं क्या guidelines होनी चाहिए सुप्रेम कोर्ट में उसे चर्चा की 1992 में सुप्रेम कोर्ट ने MC महता की case में पुना अनुछे धरताली से का सहारा लिया उसके बाद बिटा एक बड़ा important case है oleum gas leakage case ये भी बड़ा important case है साब oleum gas leakage case कब आया ये भी 1985 में आया और इसी case में याद रखना कार्ट के भारत उनसी PCSJ के बच्चों जिने आने वाले समय में PCSJ देना है इसी case में इसी case में Supreme Court ने MC महता के माध्यम से बिठा दो liabilities को adopt किया एक liability थी principle of absolute liability और दूसरी liability का नाम था deep pocket principle 1985 में Supreme Court ने MC महता का जो case आया जिसे हम कहते हैं oleum gas leakage case Supreme Court ने oleum gas leakage case में कहा कि जहाँ पर लोग रह रही है जहाँ पर residential area है निश्चित तोर पर उसके पास आप किसी भी तरह की hazardous industry को set up नहीं कर सकते हैं क्यों नहीं कर सकते हैं क्योंकि भाईयां वहाँ लोग हैं जुड़े हैं रह रहे हैं और निश्चित रूप से अगर वहाँ पर किसी भी तरीके की वहाँ पर किसी भी तरीके की कोई भी दिक्कत होती है परशानी होती है उस factory की वज़े से तो निश्चित रूप से absolute liability कहती है आपकी जिम्मेदारी होगी अब absolute liability क्या है deep pocket principle क्या है निश्चित तोर पर इसकी चर्चर्चर बेटा special class में कर सकते हैं oleum gas leakage case जो 1985 का आया था उसमें जब ये दोनों principle को evolve किया गया तो सुप्रेम कोट ने सहारा किस का लिया fundamental right का नहीं लिया article 48 का लिया आप लोगों को याद होगा जब मैं अभी fundamental duty पढ़ा रहा था तो मैंने आपको बिटा एक case पढ़ाया था MC महता काई था MC महता के case 1987 का जहांपे मैंने आपको कहा था कि environment को लेकर सुप्रेम कोट ने कहा कि awareness होनी चाहिए स्कूलों में बिटा class होनी चाहिए हर हफते एक घंटा बच्चों को environment की बादे में पढ़ाओ और इसी MC महता 1987 के case के बाद बिटा 12th class तक environment को लेकर syllabus में बदला हुआ UGC आगे बढ़ती है NCRT आगे बढ़ती है environment को लेकर 1992 से हमारे देश का हर बच्चा पढ़ रहा है क्योंकि MC महता सहब की दिर है मेरे कहने का मतलब है कि MC महता ने तमाम आउसमों पर environment को लेकर बढ़ा अच्छा थां किया और यह इस देश की Supreme Court को धर्नेवाद है साधूआद है कि Supreme Court ने Directive Principal of State Policy जिसे हम कहते हैं Justice Able नहीं है उसका सहारा लेकर इस देश की सरकारों को उनके जिम्मेदारियों के प्रतिस सजग किया और मैं पुना धन्यवाद देना चाहता हूँ इस देश की सरकारों का जिनोंने अनुछे 49 का ध्यान रखते हुए जिनोंने Supreme Court के judgment का ध्यान रखते हुए जिनोंने MC Mehta का ध्यान रखते हुए मेदा पार्टिकर का ध्यान रखते हुए इनके activism का ध्यान रखते हुए समय समय पर थमाम कानून बनाए है और अभी तुम लोगों को पता है बिटा National Green Tribunal Act भी चल रहा है National Green Tribunal है Supreme Court का जज़ उसे प्रिसाइट करता है चेयर्मेन होता है और National Green Tribunal किसी को छमा नहीं करता है तो यह सारे विशय क्या Fundamental Rights से सही हुए यह सारे विशय क्या Fundamental Rights से सच हुए नहीं यह Directive Principal of State Policy से सच हुए कितनी सुंदर व्याख्या है अनुछे दरतालीस की कितनी बहतरीन व्याख्या है अनुछे दरतालीस एकी लेकिन हम इस रूप में इसे पढ़ते नहीं है हम एक शब्द में क्या देते हैं आरे अरे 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 फंडामेंटल लाइट से चोटा है साथ फंडामेंटल लाइट के लिए 32 से 226 है DPSP का क्या करोगे मैं आपको बताना चाहता हूँ अगर DPSP को इस रूप में पढ़ोगे तो तुम्हें भी DPSP से प्यार हो जाएगा तुम को कि गजब सान मज़ा आ गया DPSP से इंपोर्टन कुछ भी नहीं है मुझे कमेंट सेक्शन में बताओ क्या आप लोगों को समझ में आ रहा है क्या आप लोगों को आनंद आ रहा है क्या केसलो पढ़ने में मज़ा आ रहा है अगर नहीं आ रहा है तो इमानदारी से बताना नहीं सर मज़ा नहीं आ रहा है थोड़ा और दूसरे तरीके से पढ़ाई वह समझें वेरी गुड अनुष्कार आए बहुत अच्छे मसू दाला अब जब मैंने आपको एक्वल पे एक्वल वर के लिए 1976 का कानून बता दिया मैंने आपको बिटा फिर जो तमाम डेवल्याप्मेंट हुए फिर मैंने आपको फोरेश्ट वाइड लााइकunft आदो वह बता गिल यह सारे एक्व्पल है अब मैं आपको बिटा आपका ध्यान अकरम्चित करना चाहता हुँ ऑटिकिल फोर्टिस नेनननननननननननननननन faod पर देता हूं protection of monuments and places and object of national importance मतलब जितनी monuments हैं places हैं object हैं जो national importance के हैं निश्चित रूप के उनका protection करना होगा करेगा कौन state ये बिटा विश्य article 49 में दिया है एक बार इसे पढ़ लो मेरे साथ article 49 requires the state to protect every monuments place or object of artistic historic interest declared by or under law made by parliament to be of national importance from spoliation disfigurement destruction removal disposal export what does it mean जितनी भी राष्ट्री में हैं तो के ऐसे हमारे monuments and places and object हैं जैसे मेरे हां सारनाथ हैं आप अगर बिटा सारनाथ में आते हैं और निश्चित तोर पर सारनाथ में जितने भी development हैं जितनी भी चीजों को आप देखते हैं अगर बिटा आप उसे destroy करते हैं आप उसे remove करते हैं आप उसे spoil करते हैं उसमें आप छोटा सा दिल बना देते हैं उसमें आप अपना नाम लिख देते हैं या उसे चुरा के अपने example देने ही आया हूँ आज की class में एक बार नीचे पढ़ लो pursuant to article 19 pursuant to article 49 the parliament has enacted the ancient and historical monuments and archaeological sites declaration of national importance sect 1951 आजादी के एक साल बाद ही पंडित नहरू की सरकार ने जिसने में कहता हूँ आजाद भारत के निर्माता पंडित नहरू की सरकार ने भारत के प्रदम प्रदान मंतरी ने अनुछेद उन्चास का प्रेणना लेकर बेटा उससे 1951 का एक कानून बना दिया अगर कुछ भी ऐसा करोगे जिसकी चर्चा मैंने तो जेल की हवा तो खानी पड़ेगी फाइन तो देना पड़ेगा और निश्चित रोब से बिटा एक बार जेल चले जाओगे तो तुम्हें पता है फिर तुम्हारा क्या होने वाला है तो अपने आसपास लोगों को बताओ ये आटिकल 49 DPSP में नहीं है 1951 में ही इसको लेकर कानून बन चुका है और एक्जामनेशन में लिख कर आना जहां भी मौका मिले कि सहाब DPSP केवर DPSP नहीं है बहुत सारे DPSP ऐसे हैं जिनके लिए कानून बन गया है अब मैं आगे बढ़ता हूँ मेरा फेवरेट आर्टिकल आर्टिकल 50 जिसकी चर्चा मैंने अपने बच्चों से तमाम आउसरों पर की है आज भी करना चाहता हूँ सबूतों के साथ ठेक है सर मेरी फ्रेंड भी आई है क्लास में उसका क्या नाम है अनुश्कार आए उसको बुलाओ और सबसे अच्छा है उससे शाम को बुलाओ शाम को मैं पार्टी दे रहा हूँ अर्पना के बर्डे की तो सभी बच्चों को आना है रात को नौ बजे अर्पना के बर्डे की पार्टी है ठेक जिसकी चर्चा मैंने बच्चों हो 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 separation of judiciary from executive क्या बात है सहाब अनुश्केट 50 कहता है it requires the state to take a step to separate the judiciary from the executive in the public services of the state and it will promote the rule of law and this is very essential what does it mean मैंने कहा कि सहाब हम बात करते हैं मैंने federal polity कई बात पढ़ाया है federal polity में मैं कहता हूँ क्या कहता हूँ federal polity में federal polity में मैं विराट कोली युक्ता भारत उनसी कहता हूँ कि युक्ता भूकी है लेकिन तब भी मेरे साथ क्लास कर लिए आप कहेंगे अरे सर क्या बोल में अरे मतलब योक्ता का नाम दिख गया तो हम समझ गये योक्ता विचारी भूकी है तब भी मेरे साथ बैठी है मेरे कहने कहने जब योक्ता दास मैंने फेडरल पॉलिटी की बेटा कुछ शर्तें बताई थी और फेडरल पॉलिटी के रूप में जब मैं भारत को कहता हूँ कि भारत एक संधात्मग ववस्ता है तो मैं भारत के लिए कहता हूँ कि यह भारत में सुप्रिमेसी अफ दे जुडिश्री है आप करेंगे हाँ हाँ साब या तो आया आपने फेडरल पॉलिटी में बताया तो था कि नयापालिका की स्वतंतरता फेडरल पॉलिटी के लिए बड़ी जरूरी है और भारत में नयापालिका की स्वतंतरता है लेकिन क्या आप इस बात को इस रूप में एंटरप्रेट कर स तो आपको नहीं लगता ये स्वातायो स्वातंतरता ताकत योगदान बिटा आटकिल 50 की वज़े से संभव हो पाई है क्या अगर नियाय पालिका में एक्जेक्यूटिव का हस्त छेप रहता क्या अगर इस देश के जजेस का ट्रांसफर पार्लियामेंट प्रधान मंत्री रा तमाम चीजे इस देश के सरकारों के पास होती तो आपको लगता है कि जिस रिहद योगदान की बात हमने पालिका के रूप में करते हैं भारत में 1960-2020 के दौरान क्या वह संभव हो पाता जब मैंने आपको जूडिशियल एक्टिविजम पढ़ाया था तो मैंने आपसे कहा जूडिशियल एक्टिविजम के रूप में इस देश के सर्वोच नयाया लेने इस देश के उच नयाया लेने मैं तो फैनू पतंजली जाप का मैं तो फैनू जस्टिस भगवती जस्टिस कृष्णा आयर का क्या जस्टिस भगवती जस्टिस कृष्णा आयर इस हद तक काम कर पाते जहां पर एक sitting प्रधान मंतरी को वो कहते कि आपको चुनाओ गलत था इंदरा गांधी जिनका सिक्का चलता था कहा जाता था इंडिया इस इंदरा इंदरा इस इंडिया वो सुप्रीम कोट ने इंदरा गांधी के खिलाफ जाना पसंद किया क्योंकि हमारी न्यायपाली का स्वतंत्र थी ताकतवर थी और ये क्यों संभव हो पाया बेटा ये संभव हो पाया आर्टिल 50 से जहां पर इस दे मैं आप लोगों से कुछ instances share करना चाता हूँ निश्चित रोप से अगर आप वो समझ गए तो निश्चित तोर पर आपको लगे गा रही यार ये तो सर बिल्कुल सही बोल रहे है मैं आप से कहूंगा क्या 1967 का वो समय मैं AK करके लिखता हूँ क्रिपया करके आप भी मेरे साथ लिखना ठीक है मैं AK करके लिखता हूँ मेरे प्यारे बच्चों क्या 1967 का वो समय जब गुलतनाथ वर्शेस इस्टेट और पंजाब में जश्टिस सुभा राव ने कह दिया कि fundamental rights are not amenable आप Article 368 में कुछ भी कर सकते हो लेकिन fundamental rights में बदलाओ नहीं कर सकते हो सरकार किसकी थी भारती ये राश्ट्री Congress देखो मैं Congress की न बुराई करना हूँ न तारीख मैं बता रहा हूँ कि वो सरकार इतिनी ताकतवर्ड सरकार थी लेकिन सुभा राव सहाब ने सुप्रीम कोड में बैट कर ये कहा कि ना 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 fundamental rights are not amenable कैसे संभभ हो पाया क्या आपको नहीं लगता है कि न्याय पालिका की ये ताकत article 50 से आती है उसके बाद बिटा 1973 में केशवननदा भारती वर्सेस state of केडला में जब सुप्रीम कोड ने doctrine of basic structure को propound किया 24 वे सम्मिधानिक संसोधन को nullified करने के लिए आपको नहीं लगता है कि सुप्रीम कोड की वो जो ताकत थी वो जो हिम्मत थी वो जो राष्टरबादिता थी वो article 50 से बिटा प्रेणा दाई थी बिलकुल थी सहाब सुप्रीम कोड डरी नहीं सुप्रीम कोड जुकी नहीं तब पस्चाद विटा हम लोगों के सामने 1980 में मिनिर्वा मिल्स का केस आता है 1980 मिनिर्वा मिल्स वर्षे यूनियन ओफ इंडिया जिसमें नानी पालकावाला साहब जो defender of rights कहे जाते हैं वो खड़े होते हैं और सुप्रीम कोड में चैलेंज करते हैं केन सरकार के उस कानून को जहां पर केन सरकार कहती है कि DPSP को enforce करने के लिए हम fundamental rights सा समझोता कर सकते हैं नानी पालकावाला साहब कहते हैं नहीं नहीं ये शक्ति आप में नहीं है वो DPSP को लेकर लड़ रहे थे DPSP के खिलाफ लड़ रहे थे लेकि नानी पालकी वाला साहब DPSP से ही वो ताकत प्राप्त कर रहे थे क्योंकि सरकार ने कहा दिया था कि fundamental rights को हम कर देंगे ignore कर देंगे overruled अगर DPSP को सच करना है मैं आपको बताना चाहता हूँ चौथे नंबर के रूप में फ्रैंकिस को रोली वर्से यूनियन टेरिट्री अफ दिली ये सारे केस लिखते जाना न ऐसा नहीं है हम बस भासर दे रहे हैं तुम लोग सुन रहे हो फ्रैंकिस को रोली वर्से यूनियन टेरिट्री अफ दिली में सुप्रीम कोट ने ये कहा कि इस देश के सरकारों की अभिया मनमानी बंद होगी हमारे पास पैसा नहीं है इसलिए हम लोगों को जीवन जीने का अधिकार अच्छे से नहीं दे पा रहे हैं वर्सेस तमिल नाडू का केस कौन भूल सकता है इस केस को भाई सहा जब ये पुलिस वाले सरकार किसी के पीछे जासूस को छोड़ देती थी पुलिस को छोड़ देती थी किसी की रेकी कराने लगती थी मॉनिटरिंग कराने लगती थी किसी का phone tap करने लगती Supreme को नखा रहे मजाग चलना है हमारे देश में right to privacy आर्टिकल 21 का essential part है और right to privacy की रूप में किवल मेरी right to privacy नहीं मेरे पतनी की मतलब section 5 धारा 5 खुश हो जाएगी सुनेगी तो मेरे पास ही अधिकार है कि मैं अपने धारा 5 की right to privacy का भी सम्मान करा सकूँ उसका रच्छा कर सकूँ अपने बच्चों की अपने परिवार की अपने माता पिता की अपने दोस्तों की right to privacy के वल मेरी नहीं है मैं अपने परिवार अपने समाज अपने दोस्तों से बना हूँ तो अगर right to privacy का हनान उनका भी होता है तो मैं मानिनी Supreme Court को अप्रोच कर सकता हूँ साथ क्या चल रहा है इस देश में क्या आपको नहीं लगता Supreme Court ने ये बहतरीन जेज्मेंट अपनी power अपने article 50 के उस basic essence से दे पाया जो directive principle of state policy में है उसके बाद छटे नंबर पे मैं आपका ध्यान आकरसित करना चाहता हूँ कपिला हिंगोरानी का case कपिला हिंगोरानी versus union of India जहां वापस इस देश की राज और केंश सरकारों के मुँपर तमाचा मारते हुए इस देश के सुप्रेम कोट अनुछेत 50 की उल्मोल भामना को चरितार्थ करते हुए कहती है कि इस देश की सरकारों की या जिम्मेदादी है कि इस देश के लोगों को livelihood दे जीव का परजन का साधन दे अगर नहीं दे सकते हो तो सरकार कहलाना बंद करो चुनाओ लड़ना बंद करो मन बनो प्रधान मंत्री मुख्य मंत्री लेकिन अगर हो अगर संसद हो तो इसे देश के लोगों को livelihood देना होगा और कौन भूल सकता है साहब अरुना सौनबाग वड़ से Union of India का वो केस जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने जिसमें सुप्रीम कोर्ट ने permanent vegetative state की नई परिभासा गड़ी और उन्हें ने कहा कि ठीक है साहब अगर कोई वेक्तिस हाल में है कि वो वर्षों से ना तो जीवित है ना तो मृत है तो आप उसे मृत घोसित कर सकते हैं निश्चेत रोप से उसका जीवन छेन सकते हैं अरुना सौनबाग वाला केस तुम लोगों को पता होगा यार जो अपना बंबे वाला वो हस्पिटल है कौन सा हस्पिटल है वो सी से नाम है उसका कामा की कौन सा उस्पिटल है जो रेप हुआ था उस नर्स के साथ वो सालों से 1997 से बिचारी अधवरी स्थिती में थी अरुडा सौनबाग के रूप में जीने हम जानते हैं आपको नहीं लगता साहब 1967 से लेके 2017 तक मैंने आपको ऐसे कुछ इजामपल दिये इजामपल तो सैकड़ो हो सकते हैं क्यों कर पाई सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट और लोर कोर्ट ऐसा इसलिए कर पाई क्योंकि अनुछेत 50 में यह जिम्मेदारी सरकारों किया कि वो हस्तचेप नहीं करेंगी नैपालिका में और जब बिटा हमारे देश में नैशनल जुडिशियल एपॉंट्मेंट कमिशन को सुप्रीम कोर्ट कहती है नहीं चलेगा NJAC, तो लोगों ने कहा रहे साहब सुप्रीम कोर्ट ने तो बड़ा गलत किया अरे आप अनुचेत 50 में कह रहे हैं कि नैपालिका में कारेपालिका हस्तचेप नहीं करेगी तो किस तरह सुप्रीम कोर्ट बिटा आर्टिकल 50 को भूल जाती भाई सुप्रीम कोर्ट भी तो बंधी है आर्टिकल 50 से और केशो नंदा भागती में खुझ सुप्रीम कोर्ट 13 जजस के मांधियन से क्या रही है कि सम्मिधान के हर एक अच्छर को हमें जीवन्त रूप देना है तो सुप्रीम कोर्ट ने आर्टिकल 50 की मज़द से नैशनल जुडिशल एपॉन्मेंट कमिशन को का नहीं चल सकता साब इस देश में आप इन सारे केसलो को याद कर लो पढ़ लो और इसका इस्तमाल सीख लो कि एक ही केसलो गोलकनाग का केसलो किस तरह fundamental right में यूज करोगे किस तरह DPSP में यूज करोगे किस तरह article 368 में यूज करोगे आपको आना चाहिए एक केसलो एक बार पढ़ो से 10 जगे इस्तमाल करो यही खुबसूरती है AP सर की और यही अंदाज है AP सर का जहां वो अपने बच्चों को art of writing और art of interpretation सिखाते हैं समझ में आ रही है बात तो निश्टित रूप से article 50 बड़ा important है और इन सारे development जो 1960 के बाद हुआ सुप्रीम कोट और हाई कोट के वज़े से इन सारे development के पीछे article 50 हो सकता है मुझे comment section में बताओ आप लोगों को समझ में आया की नहीं आया हाँ बिलकुर election नहीं होगा तो dictatorship आ जाएगी बताओ जल्दी मैं तुम लोगों का comment देख रहा हूँ और तुम लोगों लाइक को अगरा करना भूल गयों क्या सब क्यों बेटा लाइक कर दो नहीं तो ऐसा जादू चलाएंगी जितना पढ़े हो सब भूल जाओगे मेरे पास मंत्र है ऐसा कि जब पढ़ा भी सकता हूँ भूल भी सकता हूँ जिसने लाइक नहीं किया यहाई से ताम तुम ताम भुरूम करूंगा तुम लोग भूल जाओगे समझे हाँ बहुत ताकतवर इंसान है जलो जली यली लाइक करो जिसने लाइक नहीं किया कुनाल यादो अगर बिटा तुम्हें कुछ नहीं समझ में आया कुछ कम समझ में आया तो मैं तुम्हें इन्वाइट करना चाहता हूँ कुनाल शाम वाली क्लास में क्यों नहीं आते हो हम सुबह वाली क्लास के चर्चा शाम में करते हैं आउना एप्लिकेशन पर कौन मना कर रहा है पैसा लग रहा है वाँ पर एप्लिकेशन में आने पर बताओ एप्लिकेशन पे आओ हमसे डिबेट करो हमको टेलिग्राम में अपने सवाल भेजो आज सुबई धरमीड सिंग चोहान एक केस लौ भेजा है हम लोग चर्चा करेंगे टेलिग्राम पर मैं तो इन्वाइट करता हूँ तयार हूँ डिबेट के लिए करो तो हमसे डिबेट हमसे बोलना सीखो बात करना सीखो लड़ना सीखो ठीक है लेकिन सम्मिधानिक दर्सन के साथ अजय कुमार तुम 12 में हो तो बहुत बड़े हो मेरे प्लास तो क्लास 9 की बच्चे हैं क्लास 9 का आकाश है क्लास 9 का स्लूक यादव है तुम तो महराश्ट तब भी 11 12 में हो डेली बढ़ो मेरे साथ आगे सर आप जब भी पॉलिटी पढ़ाते हैं लगता है आज तो लाज दिन है पॉलिटी का मतलब हम इतना खराब पढ़ाते हैं कि Ruby को लगता है आज आखरी दिन है आज के बाद quality नहीं पढ़ेंगे ठीक है Ruby तुमने मुझे दुखी कर दिया सर पर्मानेंट वेजिटेटिव इस्टेट क्लियर नहीं अरुन कुमार तुम तो आते हो नए अप्लिकेशन में वहाँ बता देंगे पर्मानेंट वेजिटेटिव इस्टेट का है कुछ नहीं है बिटा मतलब एक ऐसी अवस्था बिटा ना जहां पढ़ना तुम जी रहे हो ना मर रहे हो एक मरना सन इस्थिती मरना सन इस्थिती क्या होती है जहां मृत नहीं है बस एक ऐसी इस्थिती है भीष्पितामा को देखे थे कि नहीं भीष्पितामा मरना सन इस्थिती में थे तो बिटा यही है वेजिटेटिव इस्थेट और यही vegetative state जब आप लोगों को रेप पढ़ाएंगे तो रेप में भी पढ़ाएंगे बिटा कि रेप में अगर आप किसी को vegetative state में रख देते हैं अपने गंदे काम से तो 20 साल से life imprisonment की कठोरतर punishment आपको मिलेगे ठीक है चलो यह विशह भी बड़ा important है examination में आता है इसलिए आपके लिए ले क्या हैं एक बार मेरे साथ पढ़ लू promotion of international peace and security क्या कहता है article 51 क्योंकि article 51 DPSP का आखरी article है ठीक है क्या कहता है article 51 हम लोगों ने अभी कुस दिन पहले international law पढ़ा international law में बटा हम लोगों ने general assembly के बारे में पढ़ा security council के बारे में पढ़ा international court of justice के बारे में पढ़ा international law के क्या source हैं पढ़ा ICJ का क्या सुमला सब पढ़ लिया है हम लोगों ने United Nations Charter का एक मात्र सिधान्थ क्या है international peace and security ये विशे में फंडामेंटल right में नहीं दिया है ये विशे दिया है DPSP में कि इस देश के सरकारों की जिम्मिदारी है कि वो अंतरराश्ट्री सुरच्छा को अंतरराश्ट्री सांती को बढ़ावा देगी दूसरा maintain just and honorable relation between nations तीसरा foster respect for international law and treaty and obligation in the dealing of organized people with one and another अब कहने का मतलब है United Nations तो दुनिया बर की treaties बनाता है United Nations तो दुनिया बर की agreement को बढ़ावा देता है United Nations कोई court तो है नहीं संसत तो है नहीं कि सभी लोग उसकी बात मानेंगे Supreme Court तो है नहीं जब हमारा देश आजाद हुआ तो 1945 में बेटा United Nations आता है United Nations के 4-5 सालों बाद हम आजाद हो जाते हैं हमारे देश के सम्मिधानिक निर्माताओं ने 4 साल की उस स्था पर भरुसा जताया और Directive Principal of State Policy में इस देश के सरकारों के पर ये जिम्मिदादी डाली आप United Nations का सम्मान करेंगे कितने दूर दर्सी थी अगर उनको बिटा शक होता कि अरे United Nations तो भी 4 साल पहले बना है पता नहीं क्या करेगा क्या नहीं करेगा dispute by arbitration हमारे देश में कानून है कौन मुझे मैसच कर रहा है कोई मुझे WhatsApp पह मैसच नहीं करेगा block कर दिया जाएगा हमारे देश में कानून है पता नहीं तुम लोगों ने उसके बारे में सुना है कि नहीं सुना है Arbitration and Conciliation Act 1996 ठीक है इसे बिटा हम कहते हैं ये अंसिट्रॉल मॉडल पर टिका हुआ कानून है ठीक है अब आपने साथ अंसिट्रॉल मुझसे पढ़ लिया ADR के बारे में आपने पढ़ लिया ADR के चर्चा मैंने आपसे CPC में बिटी है CPC में Order 10 इससे जुड़ा है CPC में बिटा Section 89 इससे जुड़ा है मैंने तुम्हें हिंदू में Reject में भी पढ़ाया था कि Arbitration के हमें जरूरत पढ़ती है तो भाईया ये Arbitration इतना important है कि Directive Principal of State Policy में कहा जा रहा है कि जब भी बिटा International Dispute होगा आप Arbitration से मध्यस्ता से सुल जाईए आप कोट कचारी मुकदमा में मत पढ़िये आप Nuclear Bum, Atom Bum लेके मन भाग जाईए ऐसा नहीं टैंक के अंदर खुदी भाग के धरमवीर सिंग्चॉन टैंक के अंदर बैढ़े गये और पाकिस्तान के ओपर चढ़ाई कर दी नहीं सरकार के रूप में आपका ये करतव है कि आर्बिट्रेशन जिस आर्बिट्रेशन के बाद United Nation करता है बिटा आप उसके रूप में आगे बढ़िए और मध्यस्ता के आधार पर बाचीत के आधार पर मित्रता के आधार पर अपने जगणों को सुलझा लिजे ये सारे विशेट डिरेक्टिव प्रिंसिपल अफ इस्टेट पॉलसी वे दिए और वेरी मच इंपॉर्टन वेरी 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 मच इंपॉर्टन ठीक है आटकिल 51 के रूप में मैं आपको समझाना चाहता हूँ कि हमारे देश में बिटा एक बहुत इंपॉर्टन संस्थान है जिसको हम कहते हैं National Human Rights Commission मैंने पढ़ा दिया National Human Rights Commission YouTube पे पढ़ाया एक डिड़ महीने पहले मेरे कहने का मतलब है कि सहाब हम National Human Rights Commission की बात करते हैं लेकिन आपको मैंने बताया है National Human Rights Commission की स्थापना किस कानून से हुई National Human Rights Commission की स्थापना बिटा होती है Protection of Human Rights Act 1993 आपको क्या लगता है कि ये केवल केंज सरकार की पहल थी नई ये बिठा Article 51 की वज़े से संभव हो पाया जब दुनिया भर के देश यह कह रहेते कि Human Rights को लेकर आगे बढ़िये जो International हमारा commitment था जो Treaties थी Human Rights को लेकर उसमें पूरे दुनिया के मुल्क के देशों से ये आशा करता है United Nations आप अपने देश में ऐसे संस्थानों का निर्माण करेंगे जो मानवा अधिकार की सुरच्छा करेंगी समझे मेरी बात को भारा सरकार ने 1993 में संसत के माध्यम से Protection of Human Rights Act के स्थापना की और Protection of Human Rights Act के पीछे National Human Rights Commission Act के पीछे State Human Rights Act Commission के पीछे निष्टित रूप से अगर कोई एक आर्टिकल जिम्मेदार है तो वो आर्टिकल है बिटा आर्टिकल 51 क्योंकि आर्टिकल 51 क्या रहा था सरकारों से कि तुम्हें सम्मान देना होगा pursuant to the pursuant to the direction enshrined in Article 51 of the Constitution and International Commitment Parliament has passed the Protection of Human Rights Act 1993 the act provides for setting of a National Human Rights Commission Human Rights courts to meet the growing concern for human rights in the country and abroad similar commission may be set up in the state also आज जब इस देश में अपने स्थापना से लेकर आज तक लाखो लाख cases जो human right violation के थी अगर बेटा state और national human right commission उसे resolve कर पाया न्याय दिलवा पाया दोशी पुलिस वाली दोशी जेल वाली दोशी राजनेता दोशी वो लोग जो निश्चित तोर पर बेटा human right को violate करते हुए पाए गए अगर वो सजा पा पाए निश्चित रोप से और तुम लोगों को पता है जहां कहीं भी इनकाउंटर होता है हमारे उत्तर प्रदेश में जहां कहीं भी गाड़ी पलटती है तो निश्चित रोप से बिटा national human right commission उसका संग्यान लेता है क्यों लेता है human right को प्रिजर्व करना है प्रोटेक्ट करना है क्या ऐसे जरूरत अंपरिती मजबूरी अंपरिती अरे सहाव आर्टिकल 51 खड़ा है इट इस वाचिंग दी गवर्मेंट ऑफ अंडिया क्या कर रहे है यह हो तुम लोग तो national human right commission के ऊपर आप जब कभी भविस में आंशर लिखेंगे आप आर्टिकल 51 की चर्चा जरूर करेंगे international जो हमारे obligations हैं उनकी चर्चा आप जरूर करेंगे ठीक है समझ में आ रहा है कैसे DPSP को लेकर बेटा सरकारें कानून बनाती है किस तरह DPSP non-justiable होके भी इस देश की आत्मा में बसा हुआ है समझ रहे हो कमेंट सेक्षन में बताओ फिर आगे चलते हैं ठीक है धरमवीर सिंग चौहान बड़ी बाते करते हो या तुम मत किया करो धरमवीर सिंग चौहान कभी कोई बच्चा कंप्लेन कर देगा ब्लॉक हो जाओगे क्या फायदा तुम बताओ धरमवीर पढ़ाई पर ध्यान तो तुम्हीं क्या मतलब है कौन क्या बोल रहा है नहीं बोल रहा है इतने अच्छे हो तुम पढ़नी में इतने लंबे समय से मेरे साथ हो आगे पढ़ो महराज चौहान बड़ी बाते करते हैं मत किया कुल रहा है कभी कोई बच्चा का प्रेंट करने का आप जौप हो जाओं कि क्या फायदत तुमत हो प्रहाई रठां कि क्या बंगर कौन क्या पूर रहा है कि पानी चलो ठीक है अब अगला विश्य है विलेच पंचायद का मैंने इसे क्यों आखरी में रखा क्यों मैंने बिटा 49 के बाद सीधे 44 का चैन किया फिर 48 का चैन किया फिर 49 एक चैन किया फिर 50 फिर 50 क्यों अरे महराज अभी तो तुम लोगों को पंचायت के बारे में इतना अच्छा पढ़ाए है तुम लोगों ने अपने नोडस को अप टूडेट किया है पंचायद पे क्यों है न तो चलो एक बार विलेच पंचायद को पढ़ लेते हैं The state to take a step to organize will as panchayat and to endow them with such power and authority as may be necessary to enable them to function as unit of self-government. सबी को पता है अनुझे 40 बिटा सेल्फ गौर्नमेंट को इस्थापित करने के लिए आगे बढ़ाने के लिए निश्चित तोर पर यह पावर देने की बात पंचायतों को करता है कि आप राजसौकेन सरकार के रूप में पंचायत को आगे बढ़ाएंगे आप डिसेंटरलाइ रूपी ताकत नहीं होगी किस बात का प्रजातन अगर किताबों में लिखने से प्रजातन तर आ जाता है तो बिटा जरूरत क्या थी सरकार के बस किताबों में लिख देते उनकी उपियोगीता है कि ये जो प्रधान है आपको पार्टिसिपेट करना है तो ये democratic संसकारों का स्रिजन है जहां हम इस देश के गाउं के लोगों को संसकारित करना है कि आपको participate करना है चाहे वो चुनाओ प्रधान का हो चाहे वो चुनाओ जिला पंचायत अध्यच का हो चाहे वो चुनाओ विधाईकी का हो सांसर्दी का हो क्योंकि ग्रास रूट पर अगर भारत मिजबूत होगा किंग कोली तभी तो बिटा प्रेयंबल के सपने को साकार कर पाएंगे विलच पंचायत हैस बिन एंट्रोड्यूस्ट थ्रू आउट दा कौंटरी मैनी स्ट्रेट से विनेक्टेड लॉस फोर दी ओर्गनाइज़ेशन ओफ फंक्शनिंग और पंचायत 1956 से राजस्थान से लेकर आज तक तमाम भारत के राजियों ने बिटा पंचायत को वरस्था को एडॉट किया इंप्लिमेंट किया एंडोर्स किया मैंने तुम लोगों को अभी कुछ दिनों पहले पेसा के बारे में पढ़ाया पेसा भी पंचायत से जुड़ा है है ना बफरिंग हो रही है चलो एक मिनट थोड़ी देर वेट करो देखते हैं वेट करो वेट करो कि हाथ कि देखते हैं यह टलने है चला क्या स्पीड है यह टेल की चल तो राए यह टेल ठीक है आ गया है I'm back I'm back ठीक सभी को clear है thank you so much everyone थोड़ी बहुत problem हो जाती है थोड़ी बहुत problem हो सकती है अगर internet में problem होगी तो बताना दूसरे internet को switch over कर लेगी टेक हम लोगों के पास जै महाकाल है तो internet की कोई हैसियत नहीं है समझे कि जै महाकाल से भीड़ सके क्यों जस्वन्त चलो जस्वन्त आगे बढ़े इस देश की सरकारों ने इस देश की सरकारों की आकारमणयाता को दूर करने के लिए 73 और 74 सम्विधानिक संसुधन के रूप में पंचायत और मुंसिपैलिटी को सम्विधानिक माननेता दी इस देश के सरकार नहीं न 74 सम्विधानिक संसुधन को लाया था कोई और तो लेकर नहीं आया था तो निश्चित रूप से आपको समझना होगा कि आठकिल 40 जब ये जिम्मिधारी सरकारों के उपर डालता है कि आगे बढ़ो लाव बनाओ इस देश की केन सरकारों ने अपने ही सरकारों की जो कमियाती उसे दूर करने के लिए 34 में सम्विधानिक संसुधन के रूप में पंचायत को मुनसिपैलिटी को कॉंस्टिटूशनल स्टेटस दिया दा कॉंस्टिटूशन 73 जविए 74 अमेंडमें 1992 प्रोवाइट कॉंस्टिटूशनल सेंशन आपने कहा सहाब 73 और 74 सम्विधानिक संसुधन आया आपने कहा सहाब भाग 9 और भाग 9 आया ठीक तो है क्या प्रॉब्लम है लेकिन सहाब आपने ये नहीं कहा कि ये क्यों आया ये सहाब आर्टिकिल 40 से आया क्यों आज पंचायत के जो हमारे प्रतिनिदी हैं जो हमारे प्रधान जी हैं वो क्यों बड़ी-बड़ी गाड़ियों से घूम रहे हैं मेरे कहने का मतलब है वो रस्ता गलत है वो इसलिए घूम रहे हैं कि बिटा फंड की अब कमी नहीं है आप उसको मिस अप्रोप्रियेट कर रहे है वो अलग विशय है वो रस्ता-चार का विशय है वो दूसरा विशय है लेकिन मेरी कहने का मतलब है ये जो ग्राम के प्रधान के पंचायत के सदस्यों के आप स्वैग को देखते हैं ये क्या इशारा नहीं करता है कि आज पंचायतों के पास पैसा है आज आप बॉम्बे जैसे इलाकों में चले जाएं जहां कॉर्पॉरेटर किसी विधायक से कम नहीं होता वो क्यों है क्योंकि कॉर्पॉरेटर्स के पास कॉर्पॉरेशन के पास पैसे की कमी नहीं है क्यों संभव हो पाया ये क्योंकि सहाब हमारे पास article 40 है ठीक है तो मैंने क्या लिखा मेरे साथ एक बड़ समझने की कोशिश करू मैं मार कर देता हूं जो शब्ध इंपोर्ट है ग्रामसभा इस बोड़ समझने की कोशिश कर देता हूं जो शब्ध इंपोर्ट है अ यह ओइ Beschाथ लोड़ा ठाहिं जो शब्ध है तो मैंने मारीं जो शब्ध जो शो मैंने की कोशिश कर देता मेंचने कोशिश कर देता कंई क क्यों genuine पास constitutional guarantees है, किस चीज की, इन्हें हर वो feature मिल सके, सुविधा मिल सके, जिससे रूप में हम इस देश के गाउं में प्रजातंतर को इस्थापित कर सके, क्या यही सपना गांधी का था, यही सपना था, क्या यही सपना article 40 का था, यही सपना था, तो इन सारे development के पीछे एक ही अनुछेद का नाम है, अनुछेद चालिस, these amendments ensured their regular election and also provide for reservation of seat to schedule का schedule tribe and women in the panchayati raja bodies, हमारे देश के संसर भले आज तक महिलाओं को 33% आरच्षड नहीं दे पाई, लेकिन panchayatों ने दे दिया, municipalities ने दे दिया, आपको नहीं लगता है साहब, जब मैं प्रेयम्बल में जेंडर जेस्टिस की बात करता हूँ, तो आपको नहीं लगता है इस जेंडर जेस्टिस में, जब भी आपको बेटा essay में लिखने की जरूरत होगी, आप article 40 के योगदान को भी उन ले खित कर सकते हैं भी आपको बात की बात की वज़े से नहीं संभा हो पाया, कि आज हमारे देश की 33% माताएं बहने चुनाव लड़ रही हैं, और उनके पती प्रधान पती के रूप में जाने जाती हैं, ये क्रांती, ये बदलाओ, ये परीवर्ता 9.6 की वज़े से संभा हुआ, अंडर दीज अमेंडमेंट्स, दपंचायती राज, इंस्टिटूशन से हैं, बोथ फाइनेंशियल एंड एड्मिनिस्टेटिटिव पावर, ये सारे विशह है, किवल एक आर्टिकल से संभा हुए, उस आर्टिकल का नाम था, आर्टिकल 40, ठेक, आप सभी को समझ में आया आर्टिकल 40 की इंपोर्टेंस, आर्टिकल 40 ने क्या पौरिवर्तन किया, पौरिवर्तन, ठेक, चलें साब, अगर समझ में आया तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताना, अब चलते हैं अन्त की तरह, अन्त मतलब अभी वी दो-तीन घंटे लग जाएंगे, क्या रिलेशन है, समझना पड़ेगा ना, कौन बड़ा, कौन छोटा, कौन इंपोर्टेंट, कौन नॉन इंपोर्टेंट, ठेक, चले सहाब, डिरेक्टिव प्रिस्पल अफ इस्टेट पॉलसी और फंडामेंटल राइट की चर्चा के दौरान मैं आपका ध्यान आकर्चित करना चाहता हूँ, एक विशे क्यों, वो विशे क्या है, बिटा दे को कहा क्या गया, कि सहाब फंडामेंटल राइट ही इंपोर प्रिस्पल अफ इंपोर्टेंट है, क्योंकि फंडामेंटल राइट ही जेस्टिस एबल है, लेकिन मैं कहना चाहता हूँ, क्या केवल फंडामेंटल राइट से इसे देश के कलियार कारी राजय का सपना सच हो सकता है, मैंने पहले भी बताया, नहीं, नहीं, आप कहेंगे तब क्या होगा, मैं कहूँगा इसके लिए आपको फंडामेंटल राइट और डिरेक्टिव प्रिंसिपल ऑफ इस्टेट पॉलिसी के सपने को समझना होगा, कि किस तरह डिरेक्टिव प्रिंसिपल अफ इस्टेट पॉलिसी नॉन जस्टिस एबल आप प्रवर्तनिय होकर वही बात करती है जो बात fundamental light करती है और किस तरफ fundamental light प्रवर्तनी हो कर भी वही बात करती है जो डायरेक्टरी प्रिंस्पल आफ इस्टेट पॉलसी करती है मेरे कहने का मतलब है जो undercurrent है जो interconnectivity है जो correlation है वो तो जुड़ा हुआ है अब ये जो जुड़ा हुआ है ये examination में पूछा जाता है अब ये ही समझना है कैसे जुड़ा है कैसे हम कह सकते हैं कि दोनों एक बराबर है ठीक है आज बस करें क्या हो गया क्यों भाई लोग क्लास कंटिन्यू करें अभी 15-20 मिनिट की हो गया जल्दी बताओ तुम लोग नहीं तो फिर comment section की ओर चलते है जैसा बच्चे बताएं मैं ऐसा करें क्यों वही दिनेश कह रहा है बस करिए क्यों जल्दी बताओ देखो इतना समय नहीं है मेरे पास समझे हां सर हो गया इसमें कुछ exceptions भी हैं क्या justiceable भी तो होता है कभी कभी तो जस्वंत वही तो बता रहे थे बिटा ठक गये जी continue सर जी सर यस सर घर जाना है घर जाना है हम कौन सा तुमको कोचिंग में बिठाएं है continue सर हो गया सुवह भी आज की class दो recording देखी थी सर मैंने जो supreme court का कानून भेजा है चालो ठीक है चालो ठीक है चालो ठीक है चालो ठीक है तो बच्चों की बात का सम्मान करते हुए देखो धरमवील प्राण मत पिया करो समझे कुछ बच्चे एक दम प्राण को पीने पे तुल जाते हैं अरे महराज आपका judgment हम पढ़ लिए मतलब आपका comment आपको जवाब भी दे दिए अब महराज अगर 40 बर comment नहीं करेंगे क्य आप ठाकूर है कर आप हम लोगों को डरा रहते कि सर हम ठाकूर हैं कौन ठाकूरों से लड़ेगा महराज हम तो भारतवनसी हैं तो कहें परिसानों कर लेंगे ठीक है तो अब हम लोग रात को मिलेंगे बिटा 9 बजे अपने ओफिशियल समय पर इतिहास को लेकर पॉलिटी क मसूध आलम सारे बच्चे मसूध आलम नहीं हो सकते आज तुम्हें पता है मसूध आलम कार्थिके भारतवनसी इतनी किसी कि नहीं किया था जितनी तुम्हारी कर रहा था कहाँ सर हमको पहली बाद अपने जैसा कोई एक बच्चा मिला जो क्लास के बारे में सोच रहा है जो क्लास में मिटा इस तरह की एक्टिविटी को आगे बढ़ा रहा है जल्दी जल्दी कह रहा है जल्दी बताओ जल्दी बताओ खुद इतनी मैनत करता है हम लोगों के लिए inspiration का काम करता है हम जारकंड आ जाएंगे तुमसे मिलने हाँ पका और वहीं से पढ़ाएंगे दो-चार दिन बस तुमारे सम्मान में हम कारतिके आ रहे हैं मसूद तैयारी कर लो अब बेटा टिकट करा देना हम लोग बेना टिकट के नहीं आते हैं ठेक तो चलो फिर रात को मिलेंगे हम लोग 9 बजे अगर किसी के मन में कोई सवाल हो तो मुझसे पूछ लो मुझसे पूछ लो अरून आप कहां पर रहते हो बेटा अरून इस समय क्या कहते हैं मार्स गया है मार्स से वो क्लास ले रहा है तुमसे का मतलब है कहां रहता है विराट कोली सर मैंने नहीं सुना था अरे घजबाल है इतने अच्छे से आपका जवाब दिया है धरमवीर ने मुझे इतना अच्छा क्वेशन बेजा धरमवीर से हम डिबेट करेंगे मैं कहता हूँ आओ डिबेट करो जूट बोलते हो जूट बोलते हो जी सर मुझे टाइपिंग करने का समय नहीं रहते है हाँ हाँ ये बात तो है कार्तिके कह रहाता कि मसूद भाई समय थोड़ा कम देते है लेकिन अब क्या करें भाई आब वो तो एक्जामनार ही तैक कर सकता है आज मेरी वीडियो इस्टक तो नहीं हो रही थी क्यों मेरी वीडियो इस्टक तो नहीं हो रही थी रॉनेत मेरी वीडियो इस्टक तो नहीं हो रही थी सर मैंने नहीं सुनाता धरमवीर सिंग चौहान को ये बात बताने में 10 कमेंट करना हुआ अगर कसम बता रहे हैं धरमवीर सिंग चौहान रोज हमसे 2-4 सवाल पूछे तो 100-100 कमेंट तो लड़का केले कर सकता है सर मैंने नहीं सुनाता 10 बर बता दिया चलो ठीक है ठीक है छलते हैं फिर रात को मिलेंगे नह बजे चलो ठीक है फिर रात में मिलते हैं नो बजे सभी बच्चे तयार रहना आपने सभी मित्रों को बोल देना और सभी कोशिश करो क्लास में तुम्हारे मित्र है तुम्हारी तरह positive elements आएंगे तो तुम्हें मदद करेंगे क्लास में एक अच्छा महौल लेके आएंगे competition लेके आएंगे हर बच्चा प्रयास करो कि अपने एक दो मित्रों को बोलो चलो सर के साथ आगे बढ़ते हैं पढ़ा तो यार देखो हम ठीक ठाक लेते ही हैं अब बाकी प्रचार तुम लोग समाल लो ठीक है बाकी पढ़ाना मेरे उपड़ छोड़ दो ठीक चलो ठीक है तैंक यू सो मच आर्ती कुमारी कैथवाज सिवान द्रवेदी योग्टा कार्तिके अरपना रेतू धरमवेर चलो ठीक है तैंक यू सो मच आपर